धन्तेरे सेवं दिवाली के अफसर पर बंपर ओफर के साथ लगातार 6 वर्सों से आपकी सेवा में गोरी संकर फरनीचर सोरूंग, हाई स्कूल के सामने नोगशिया धन्तेरस के अफसर पर 10,000 के खरीदारी 5 ग्राम एवं 20,000 के खरीदारी 10 ग्राम का चांदी का सिक्का उपहार में प्राप्त करें विशेश ओफर, डेड़ लाग या उससे अधे के खरीदारी पर एक सोनी का सिक्का प्राप्त करें संपर्क करें सौरब चैस्वार 9709611058292943126 नमस्कार मैं हुई गिजार और आप देखरें जीए स्वीज आईए शुरुआत करते हैं विखार की ट्राइंग ट्राइंग ख़रें भागलपूर के गुपालपूर विधान सभा से जदियो प्रत्यासी गुपाल मंडल की हुई जीत राजत प्रत्यासी सेलेस्ट कुमार को हडा कर हुए विजई जदियो खेमे में चल रहा है जश्न का माहुर वहीं जीत के बाद गुपाल मंडल ने कहा कि विखास की जीत हुई है गुपाल मंडल ने मुख्य मंत्री स्री नितिस कुमार जी को स्रे दिया है और लगादार हुए च्वाथी बार विधायक बने है बिहार में कोरोना का कहर जारी है फिर मिले कोरोना के 798 नए मरी एक्टिव मरीजों की संख्या हुई 7,536 बिहार में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं दे रहा स्वास्त विभाग की ओड से ताजा अप्डेट जारी की गई है इस अपडेट के अनुसार आज राजी में कोरोना के 798 नए मरीज मिले हैं राज़धानी पट्टा में कोरोना के सबसे अधिक मरीज मिल रहे हैं जहां कोरोना के लिए नए मरीजों की संख्यां पर 304 हो गई है अमित साह ने गुलाई बीजेपी सामसदिय बोर्ड की बैठक सभी बड़े नेता रहेंगे मौजूद विधान सभा चुनाओ के रुजान को देखते हुए यह खबर सामने आई है कि आज साम 5 वजे क्रिह मंतरी अर्मित साह ने बीजेपी के सामसदिय बोर्ड की बैठक गुलाई है सुत्रों के अनुसार बताया जा रहा है कि इस बैठक में बीजेपी के कई बड़े नेता शामिल होंगे मंतरी नंद किसोर की जीत पटना साहिब से कॉंगरेस के प्रवीन सिंग को हराया कई विधान सभा सीटों पर चुनाओ के नतीजे सामने आ चुके हैं बिहार सरकार के मंतरी नंद किसोर यादब ने भी पटना साहिब से जीत हासिल कर ली है पांचमी बार बिधायक बने बाहुपली अनन्त सिंग समर्थकों में उच्साह की लहर अनन्त सिंग पांचमी बार मुकामा बिधान सभाच शेत्र के विधायक बने वह राष्टिये जंतादल के टिकट से चुनाओवी मैदान में उत्रे थे उनका मुकाबला जंतादल युनाटेट के राजीव लोचर नारायन सिंग से था लेकिन अनन्त सिंग ने राजीव लोचर नारायन सिंग को चुनाओवी मैदान में करारी हार दी है संदेश सीट से किरंदेवी की धमाकेदार जीट अपने जेट गिजेंदर यादव को भाड़ी अंतर से हराया बिहार विधान सवा के 22 सीटों पर NDA की जीत हो गई है जबकि महागरवंदन के 10 उम्मिदवारों ने बाजी मारी है बोचपुर्ट जीले के संदेश विधान सवा सीट से RJD विधायक अरुन यादव की बतनी किरंदेवी ने अपने जेट को जेडियों के उम्मिदवार विजेंदर यादव को भाड़ी अंतर से हरा दी NDA गठबंदन सरकार बनने तब का बहुमत का आखड़ा पाड़ हो चुका है जिसके बाद NDA गठबंदन में फुसी का लहर देखने को मिल रहा है दूसरी तरफ इस बार बिहार विधान सवा चुनाव में PM योगी आदित्यनाथ की यह प्लानिंग काफी कामियाब रही जिसके बाद बिहार में NDA गठबंदन सरकार बनने की तरफ बढ़ी और बिहार में पहली बार BJP सबसे बड़ी पार्टी बन कर सामने आई NDA गठबंदन की बढ़त और बहुमत के पार आखड़े होते ही पार्टी कारियाले में जस्न का माहोल कायम हो गया सभी नेता एक दूसरी को रंग अभीर गुलाल लगाते दिखे दूसरी तरफ BJP की महिला नेत्री में काफी जोरदार लहट देखने को मिला महिला नेत्री एक दूसरी को गुलाल लगाते हुए कुछ भोल नगाडे बजाते हुए दिखे विजेंद्र परसाद यादब ने आठमी बार भी मारी बाजी सुपॉल में NDA में जस्न सुपॉल विधान सभा की सीट प्रदेश राजनिति में होट सीट मानी जाती है इस छेत्र का नेत्री तो विगत तीस वर्सों से लगाता विजेंद्र परसाद यादब के हाथ में चल रहा है साथ चुनाव जीतने के बाद उन्होंने आठमी बार बाजी मार ली है उन्होंने साबित कर दिया है कि मत दाताओं ने उन्हें सिर आपों पर बिठा कर रखा है चिराग अब क्या करेंगे नितिस कुमार को कैसे भेजेंगे जेल बिहार की जनता ने लोजपा सुप्रीमों के दंब को किया पानी पानी लोच्पा सुप्रीमों अब क्या करेंगे चिराग के दंब को विहार की जनता ने पानी पानी कर दिया चिराग की एक भी भविस्यवाने शही साबीत नहीं हुए चिराग चले थे नितिस कुमार को जेल भेज कर बीजेपी के साथ सरकार बनाने लेकिन वे ना घर के रहे ना घार के तेजसरी यादव को सीएम कुरसी तक पहुचाने के लिए चिराग काम्याब तो नहीं हुए लेकिन विधान सभा पहुचने में जरूर मदद की है नौगच्या सेथ आसपास के लोगों के लिए खुश खबरी अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ अब बाजार जाकर ही राशत खरीदने की क्या है जरूरत जब ओई माट है आपके लिए तैयार ओई माट के मोबाईल एप वबेफ साइट से करें खुल कर खरीदारी पाएं होम डिलिवरी संपर्क करें 8340371787 7325 052 437